उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस से मिलने पहुंचे कार्यकर्ता और पुलिस उपायुक्त राहुल मदने के बीच उप मुख्यमंत्री के सरकारी निवास स्थान देवगिरी पर भारी मात्रा में हाथापाई हुई, जिससे nagpur के सियासी परिप्रेक्ष्य में हड़कंप मच गया है। आइए जानते हैं पूरा मामला।
डीसीएम देवेंद्र फडणवीस मंगलवार को शहर में थे। कुछ समय तक वह अपने सरकारी निवास स्थान देवगिरी में रुके। इस दौरान पार्टी पदाधिकारियों के अलावा और भी मिलने वाले लोगों की भीड़ थी, जहां बंदोबस्त में तैनात पुलिसकर्मी व अधिकारियों ने डीसीएम से मिलने वालों को कतार में आने के लिए कहा। उसी बीच दोपहर करीब डेढ़ बजे के दौरान भाजपा के युवा इकाई के पश्चिम विभाग का अध्यक्ष पुष्कर पोरशेट्टीवार भी शिष्टमंडल के साथ डीसीएम को ज्ञापन देने पहुंचा। बाकी लोगों के साथ वह भी कतार में था, लेकिन डीसीएम से मिलने के लिए जल्दबाजी कर रहा था। उसी के बीच बंदोबस्त में तैनात डीसीपी राहुल मदने ने कतार में आने को कहा। इस बात को लेकर पुष्कर ने गाली गलौज की। इसके लिए उसे फटकार लगाई गई तो वह डीसीपी से हाथापाई करने पर उतारू हो गया। यह देखकर अन्य पुलिसकर्मी व अधिकारी भी उससे भिड़ गए। इस तीखी नोकझोंक से तनाव का माहौल बन गया। सरकारी काम में दखलंदाजी करने से पुलिस पुष्कर व उसके साथियों के खिलाफ प्रकरण दर्ज करने की फिराक में थी। इसका अंदेशा होते ही भाजपा के ही कुछ पदाधिकारियों ने मध्यस्थता की। इस बीच पुष्कर ने डीसीपी मदने से माफी मांगी। उसके बाद ही प्रकरण शांत हुआ, लेकिन इससे कुछ समय के लिए तनाव बना रहा।
घ- घडलेली घटनाविषयी वाढून चाढून एक्झॅजरेट करून काही प्रसारमाध्यम आणि सोशल मीडियामध्ये ते पोर्ट्रे करण्याची प्रयत्न होत आहे. अशा कोणताही घटना जे क्रिमिनल ऑफेन्सचे प्रकार असतील किंवा इव्हन एन सीचे प्रकार असतील, अशा कोणताही घटना तिथे घडलेली नाही. एंट्रीच्या वेळी थोडी वाद झाली होती, ज्यामध्ये वरिष्ठ अधिकारी तात्काळ हस्तक्षेप करून प्रकरण सॉर्ट आउट केला होता. ते व्यक्तींनी पोलीसचे कर्मचाऱ्यांना सॉरी पण म्हटला होता. ते प्रकरण तिथेच शांत झाला होता. आणि अशा कोणताही घटना जशा प्रकारचे गांभीर्यता सोशल मीडिया आणि प्रसारमाध्यममध्ये दाखवण्यात येत आहे ते पूर्णपणे चुकीचे आहे.
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ मनीष टेमरे, BCN news nagpur.